मित्रो ये तो हम सभी जानते हैं कि मृत्यू लोग पर जन्म लेने वाला कोई भी प्राणी अमर नहीं होता अर्थात उसे एक ना एक दिन मरना ही होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि मरने के बाद आत्मा का क्या होता है या मृत्यू के 24 घंटे के बाद आत्मा अपने घर वापस क्यों आती है और वह कितने दिनों तक अपने घर में रहती है अगर नहीं जानते तो मैं आपको बता दूँ कि इन सबी सवालों का जवाब गरुण पुराण में विस्तार से बताया गया और आज की इस वीडियो में ह लेखा जोखा किया जाता है और फिर 24 घंटे के अंदर यमदूत उस प्राणी की आत्मा को वापस उसके घर छोड़ जाते है यमदूत के द्वारा वापस चोड़ लगती है तब भी उसकी आवाज को कोई नहीं सुनता इसके बाद मृतक की आत्मा अपने शरीर में प्रवेश करने की कोशिश करती है लेकिन यम्दूत के पाश में बंदे होने के कारण वह मृत शरीर में प्रवेश नहीं कर पाती है इसके लावा गरूर पुरान में बताया है कि किसी की मृत्यूं हो जाने पर जब उसके परिजन रोते भी लगते हैं तो यह देख पुर्त आत्मा दुखी हो जाती है और वह भी रोने लगती है लेकिन वह कुछ नाबल नहीं रहता कि वह यम लोग की यात्रा तै कर सके गरोड पुरान के नुसार किसी भी मनुश्य की मृत्यू के बाद जो दस दिनों तक पिंडदान किया जाता है उससे मृत्यात्मा के विभिन अंगों की रचना होती है और फिर ग्यारवें और वारवें दिन जो पिंड दान किया जाता है उससे ही वो यम लोग तक की यात्रा तै करती है अर्थात मृत्यू के पशाद 13 दिनों तक जो मृत्यात्मा के नाम से पिंडदान किया जाता है उसी से आत्मा को मृत्यू लोग से यम लोग तक जाने का बल मिलता है मिद्रो इसलिए गरोड पुरान में ब यानि बारहे महीने का वक्त लगता है मानिता के नुसार 13 दिनों तक किया गया पिंड़दान इस एक वर्ष मृता की आत्मा के लिए भोजन के समान होता है मित्रोब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि अगर किसी मृतात्मा के निमित पिंड़दान नहीं किया गया तो क्या होगा तो मैं आपको बता दूँ कि इसका भी वर्णन गरोड पुरान में विस्तार से किया गया है जिस के नुसार जिस मृताकात्मा के नाम से पिंड़दान नहीं किया जाता है उसे 13 वी के दिन यम्दूत जबरदस्ती घसीरते हुए यमलोक लेकर जाते हैं जिससे मृत आत्मा को यात्रा के दौरान काफी कश्ट उठाना पड़ता है इसलिए हिंदू धर में हर मृतक आत्मा के निमित 13 दिनों तक पिंड़ दान किया जाना आवश्यक बताया गया है इन सब के अलावा गरुन पुरान में यह भी बताया गया है कि 13 के दिन मृतक के निमित परिजनों के द्वारा किया जाने वाला भोज कर्ज लेकर किया जाए तो मृत आत्मा को शांती नहीं मिलती मृत आत्मा को इन बातों का बड़ा ही कश्ट होता है और मन ही मन सोचता है कि काश में अकेले ही ये कश्ट भोगता साथी गरुन पुराण में यह भी बताया गया है कि जो मृतक के परिजन को कर्ज लेकर भोज करने को मजबूर करता है ऐसे इंसान को इमराज कभी भी शमा नहीं करते और उसकी मृत्यू के बाद उसे कई तरह की यातनाय देते हैं और फिर उसे वापस मृत्यू लोग में भेज देते हैं साथी गरुन पुराण में यह भी बताया गया है कि जो मनुष्य जीवित रहते पुर्ण कर्म करता है उसे यमदूत मृत्यू के 13 दिनों बाद अपने साथ यमलोग ले जाते हैं और ऐसी आत्मा को मृत्यू लोग से यमलोग तक जाने वाले मार्ग में किसी भी तरह का कश्ट नहीं जहिलना पड़ता वहीं जो मनुष्य अपने जीवन काल में बुरे कर्म करता है उसे यमदूत पूरे रास्ते कई तरह की आतनाय देते हैं जिससे भाई थर थर का अपने लगता है और यमदूतों से बार बार शमा मानाता है लेकिन यमदूत उसे शमा नहीं करते इसके बाद जब पूर्णे आत्मा यमलोग पहुँशती है तो यमराज उसे सुर्ग लोग भीज देते हैं जबकि पापी आत्मा को उसके द्वारा किये गए बुरे कर्मों की सजा भुगतने के लिए नर्क भीजते हैं और सजा पूर्ण होने के बाद वापस ऐसी आत्मा को निमने उनी में वापस मृत्यू लोग भीज देते हैं तो मित्रों मीड करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर मृत्यू की 24 घंटे बाद आत्मा अपने घर वापस क्यों आती है अगर समझ आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक हो शेर करें साथ ही ऐसी है आध्यात्मिक जानकारी के लिए हमारे चैनल दा डिवाइन टेल्स को अभी सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पर देखने वाले लाइक करें हमारा फेस्बुक पीच दा डिवाइन टेल्स हिंदी फिलाल अच के लिए बस इतना ही इजाज़त दें आपका बहुत बहुत शुक्रिया